हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बच्चों। बच्चों now we are in unit number four, that is the chemical bonding. तो बच्चों सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि देखो, जिन बच्चों ने यूनिट थर्ड अच्छे से पढ़ा है स्टेप बाय स्टेप, उन सबको पता है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स तो बीच में से मुझे मैसेज करते हैं, सर ये कौन से यूनिट का टॉपिक है? तो भाई आप अपना बहुत लॉस कर रहे हो। मेरी एक ही रिकमेंडेशन है कि आप स्टार्टिंग से वीडियोस यूनिट थर्ड की दोबारा से देखें एक्स्ट्रा टाइम निकाल के, नहीं तो आपको आगे CHEMISTRY आने वाली नहीं है। चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम Chemical Bonding पे जो आपका यूनिट नंबर फोर है वहाँ पे आते हैं। बच्चे यहाँ से पहले आपने ये पढ़ा कि एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स में क्या चीज़ होती है कि वैलेंस शेल सबसे ज़्यादा मैटर करता है। सबसे आउटर मोस्ट शेल जो होता है वो वैलेंस शेल होता है और वैलेंस शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन्हें हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। अब टोटल बात किसकी आ गई? देखो ये एक अपने माइंड के अंदर स्केच बना के रखना है कि सारे इलेक्ट्रॉन्स चाहे एक एलिमेंट के पास जितने भी हों, हमें उससे मतलब नहीं है। हमें मतलब है वैलेंस शेल से। वैलेंस शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उन्हें हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। और वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी सारे काम के नहीं हैं, वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जो कि अनपेयर्ड है, जो कि क्या है, अनपेयर्ड है, मीन सिंगल है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन या एंटी क्लॉकवाइज सिंगल है, वो हमें उनसे काम है। बाकी जो अंदर वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं शेल में, हमें उनसे कोई मतलब नहीं है। ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, आपने देखा है जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन गैस जो होती है वो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती है, वो H की फॉर्म में नहीं होती, वो H2 की फॉर्म में होती है, H2 गैस की फॉर्म में। ऐसे ही ऑक्सीजन O2 की फॉर्म में होती है। तो फर्स्ट यूनिट में मैंने आपको बताया था कि ये एटम है और ये एटम जुड़ के क्या बना रहा है, मॉलिक्यूल बना रहा है। अब ये एटम जुड़ कैसे रहा है, यही हमने पढ़ना है Chemical Bonding में कि जब एटम्स जुड़ते हैं वो मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, कंपाउंड्स बनाते हैं, तो उनके अंदर जिस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से, अब ये हाइड्रोजन है H2 बना रहा है, मीन्स एक हाइड्रोजन और दो हाइड्रोजन, ये दोनों हाइड्रोजन आपस में जुड़ेंगे, जुड़ के क्या बनाएँगे भाई, H2 बनाएँगे। तो क्वेश्चन राइज होता है कि आखिर ये जुड़ते कैसे हैं।
आखिर ये जुड़ते कैसे हैं? तो यही हम पढ़ेंगे कि जिस फोर्स से ये जुड़ते हैं उस फोर्स को हम केमिकल फोर्स कहते हैं या इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कहते हैं, और जो बॉन्ड बनता है इन दोनों के बीच में उसे हम बॉन्ड कहते हैं। जैसे कि देखो, आप कहते हो कि मेरी एक्स वाई जेड पर्सन के साथ बॉन्डिंग है। बॉन्डिंग मीन्स लिंकेज है, आप उसके साथ अच्छी बॉन्डिंग, आप उसके साथ जुड़े हुए हो, तो बॉन्ड मीन्स वो जुड़ा हुआ है। लेकिन जुड़ेगा कैसे, ये डिपेंड करता है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पे। नंबर वन, जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन की electronic configuration one S one, तो इसके पास वैलेंस शेल एक ही है, पहला ही शेल है जो कि वैलेंस ही है और इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है। तो दूसरा हाइड्रोजन भी ऐसा ही है, वन एस वन, दोनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और फिर मैंने आपको सेकंड यूनिट में बताया कि हर एक एलिमेंट चाहती है कि वो इनर्ट गैस की तरह बने, means helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक है। ये इनर्ट गैस है कि हम सारी जो है वो स्टेबल हो जाएं। अब हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसको हमने डॉट से शो किया। क्यों डॉट से शो किया, ये इसको क्या कहते हैं अभी हम पढ़ेंगे आगे। अभी देखो इसको सिंपल, ये दूसरा हाइड्रोजन, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन। अब जुड़ने की इनकी मजबूरी है, शौक से नहीं जुड़े हैं, जुड़े इसलिए हैं कि हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, इस हाइड्रोजन के पास भी एक इलेक्ट्रॉन है। स्टेबल होने के लिए इनके सबसे सबसे पास कौन सा है, हीलियम, तो इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल होने के लिए, टोटल दो, इसको भी टोटल दो, ये हीलियम बनने के लिए दो चाहिए, लेकिन है इनके पास एक है, इसके पास भी एक है, ये भी स्टेबल बनना चाहता है, ये भी स्टेबल बनना चाहता है, तो ये क्या करेगा, इसके साथ शेयरिंग करेगा। जैसे चॉकलेट है, दो दोस्तों के बीच में भूख लगी, दोनों ने आधी आधी खा ली, उसको म्यूचुअल शेयरिंग कहते हैं। तो आगे हम पढ़ेंगे ये सब कुछ, लेकिन अभी आप सिंपल याद रखो कि इसने इसके साथ शेयरिंग की, अब इसके पास एक ये वाला, एक ये वाला, दो हो गए। सिमिलरली इसने भी इसके साथ शेयरिंग की, इसके पास भी एक ये, एक ये हो गए, दो हो गए। तो एच टू मॉलिक्यूल में ये बन गए, इन्होंने बॉन्ड बना लिया और ये स्टेबल हो गए। तो शाबाश, ये जो चीज़ बनी बीच में जिसको हम लाइन से शो करते हैं, ये बॉन्ड होता है। और जिस प्रोसेस से ये जुड़ते हैं उसको हम Chemical Bonding कहते हैं, नंबर वन। दूसरा याद रखना है, atoms when combines to form molecules और compounds they always forms chemical bond. Chemical bond के थ्रू ही जुड़ेंगे और कोई दूसरा तरीका नहीं है। सिंपल याद रखो, a bond is the handshake between two persons. दो पर्सन्स आपस में कैसे जुड़ रहे हैं, उनके बीच में हैंडशेक हो रहा है, इसके साथ हैंडशेक कर रहा है, ये इसके साथ, तो बॉन्ड बन गया। ये समझना। और बॉन्ड से चीज़ जो है वो स्टेबल होती है। नंबर वन, ये कुछ बेसिक बता रहा हूँ, फिर हम चैप्टर पे चलेंगे। दूसरी चीज़ बच्चे, आपको पता भी है लेकिन कुछ बच्चे जिन्होंने बाद में ज्वाइन किया, आयंस आपको पता है कि दो टाइप के होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। ये स्टेज ये बताने का नहीं है लेकिन पता होना चाहिए। अब क्या होता है कि मान लो हमारे पास एक कंपाउंड है ए बी, ये ए बी जो है ये अगर टूटेगा ए पॉजिटिव और बी नेगेटिव में, तो याद रखना है ए पॉजिटिव वाले को हम कैटायन कहते हैं और बी नेगेटिव वाले को हम एनायन कहते हैं। ये चीज़ें आपको बेसिक पता होना चाहिए। और कैटायन कैसे बनते हैं? बाय लूजिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। जितना इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा इतने ये इन्होंने इलेक्ट्रॉन लूज किए होंगे। टू पॉजिटिव होगा तो टू इलेक्ट्रॉन, थ्री पॉजिटिव होगा तो थ्री इलेक्ट्रॉन लूज किए होंगे। और एनायन जो हैं वो गेन करने से बनते हैं। ये कुछ बेसिक है, इलेक्ट्रॉन गेन करने से और कुछ नहीं। ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी। तो ये आपका सिलेबस है जो हमने इस यूनिट में पढ़ना है। बड़ी बेसिक चीज़ें हैं, आपको समझना है बच्चे। अब हम आ जाते हैं जो आपको नोट्स भेजे उन नोट्स पे, और बहुत अच्छे नोट्स हैं ये। आप, आपके पास अगर कोई और नोट्स हैं तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हो, कोई फोर्सिबली नहीं है कि आपको यहीं से पढ़ना है। देखो बच्चे, इंट्रोडक्शन में ये क्या कह रहा है कि atoms are, atoms are usually not capable of, एक सेकंड बच्चे स्क्रीन रोटेट कर लेते हैं, आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये कह रहा है बच्चे कि atoms are usually not capable of free existence, के एटम जो हैं वो फ्रीली एग्जिस्ट नहीं कर सकते। जैसे मैंने आपको बताया हाइड्रोजन एच, वो फ्रीली एग्जिस्ट नहीं कर सकता क्योंकि वो अनस्टेबल होता है। But groups of atom are same और different element exist as one species कि वो क्या करते हैं, मिलके स्पीशीज बनाते हैं मिलके आप इसमें। जैसे हाइड्रोजन एक नहीं रह सकता, वो एच टू बनाता है, ऑक्सीजन है पी फोर है, एस एट है सल्फर का, एच टू ओ वाटर है, तो मिलके ये बनाते हैं। A group of atom combining together as one species and having characteristic property is called as molecule. ये कहता है कि जब एटम्स एक जैसे आपस में मिलते हैं, मिल के कोई चीज़ बनाते हैं तो उसे हम मॉलिक्यूल्स कहते हैं। ये ओबियसली हमने पहले पढ़ चुके हैं। और obviously there must be some force which hold these atoms together with, कि अगर मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं एटम्स के मिलने से तो वो जुड़ रहे हैं, तो सोचने वाली बात यह है कि वो जब जुड़ते हैं तो उनके बीच में कोई फोर्स होगी, तो वही फोर्स उसको हम क्या कहते हैं, Chemical Bond कहते हैं। तो Chemical Bond की डेफिनेशन क्या है? The force which holds the atom together within a molecule is called as chemical bond. कि एक मॉलिक्यूल के अंदर जैसे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में जो फोर्स इन दोनों को आ, क्या कर रही है, जोड़ रही है, उसको हम क्या कहते हैं, Chemical Bond कहते हैं, और प्रोसेस को Chemical Bond Bonding कहते हैं। तो ये कहता है वाई डू एटम्स कंबाइन, कि एटम्स कंबाइन ही क्यों होते हैं, ऐसी क्या नीड पड़ी, तो ये समझना है बच्चे। Lewis Kossel approach to chemical bonding के अकॉर्डिंग ये बताया गया है, the atom of different element combine with each other in order to complete the respective octet. याद रखना है, ऑक्टेट का मतलब होता है eight electrons in their outermost shell or doublet outermost shell having two electron in case of hydrogen, lithium and beryllium to attain stable nearest noble gas electronic configuration. तो बच्चे याद रखना है, लुईस कोसल की शॉर्ट में मैं बता दूँ कि हर एक एलिमेंट ये चाहता है कि या तो उसकी वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन्स दो हो, नियरेस्ट में अगर एक है तो वो दो बनाएगा, या फिर अगर कम है तो वो आठ और जमा करेगा, ऑक्टेट बनाएगा, ताकि वो स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बना सके। मींस इन शॉर्ट आपको याद रखना है कि वो इनर्ट गैस की तरह बन सके। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, two, ten, eighteen, thirty six, ये इनकी तरह बनना चाहते हैं। तो कोई भी एलिमेंट जो है, जो नियरेस्ट इनके पास ये वाला एटॉमिक नंबर आएगा तो उसमें जितने इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए वो उस, उस एलिमेंट के साथ क्या करेगा, जुड़ेगा और ये वाली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है अटेन करेगा, ताकि वो क्या हो जाए, स्टेबल हो जाए। तो यही कहा था लुईस कोसल अप्रोच ने।
मोड्स ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन के कैसे कैसे केमिकल कॉम्बिनेशन हो सकती है, जिसे हम कहते हैं टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड। तो समझना है, फर्स्ट क्या है भाई, complete transfer of one or more electron from one atom to another, this process is referred to as electrovalency and the chemical bond is called as electrovalent bond और आयनिक बॉन्ड। बच्चे याद रखना है, सबसे पहला बॉन्ड आयनिक बॉन्ड, कि आयनिक बॉन्ड कौन सा बॉन्ड होता है, ऐसा बॉन्ड जो कि याद रखना है जो complete transfer of one or more electron, एक या दो इलेक्ट्रॉन की कंप्लीट ट्रांसफर होने से जो बॉन्ड बनता है उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड या आयनिक बॉन्ड। क्यों कहते हैं, एग्जाम्पल देता हूं आपको, नोट डाउन करनी है आपने ये एग्जाम्पल अपने नोटबुक पर। जैसे कि एग्जाम्पल ले लो N A C L, sodium chloride, जो कोई आप अपने घर में खाते हो। तो बेसिकली होता क्या है कि ये एग्जिस्ट करता है एन ए सी एल किस फॉर्म में, एन ए पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव की फॉर्म में। अब क्यों करता है देखो, सोडियम को हम ले लें, सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या है 11, लेकिन सोडियम क्या चाहता है कि मुझे किसकी तरह बनना है, मुझे नियरेस्ट इसके कौन सा है, आगे जाएंगे तो 18, 18 बड़ा दूर है, इसको 7 इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है। लेकिन पास में इसके कौन सा है, पास में इसके नियॉन है जिसका एटॉमिक नंबर क्या है, 10 है। तो सोडियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम देखें one S two, two S two, two P six, three S one. तो ये क्या करेगा, इस वैलेंस इलेक्ट्रॉन को दे देगा, किसको देगा अभी बताऊंगा मैं। तो ये क्या बन जाएगा, एन ए पॉजिटिव बन जाएगा, क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, किसको देगा अभी बताऊंगा मैं, कंप्लीट दे देगा, कंप्लीट दे देगा तो क्या बन गया, एन ए पॉजिटिव कैटायन बन गया। ये केस आपने पहले याद रखना है। अब आते हैं हम सी एल नेगेटिव के केस पे। सी एल एटॉमिक नंबर क्या है, 17, one S two, two S two, two P six, ठीक है, three S two, three P, छः चार दस दो बारह पाँच सतारह। एटॉमिक नंबर क्या है, 17। इसके पास पी में 5 इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है? पाँच, एक दो तीन चार पाँच। अभी एक इलेक्ट्रॉन इसको और ये ले सकता है, लेकर नियरेस्ट इसके कौन सा है? आर्गन। तो जब ले लेगा एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो क्या बना लेगा? अठारह। अठारह क्या है? आर्गन। तो अठारह कैसे बनेगा? सी एल नेगेटिव अगर होगा, मतलब क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया। तो अब होता क्या है, देखो एन ए और सी एल, एन ए क्या एटॉमिक नंबर क्या है? इलेवन, और इसका क्या है? सेवनटीन। क्लोरीन हैलोजन है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, हमने सेकंड यूनिट में पढ़ा, थर्ड में, कि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है हैलोजन्स की। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मीन्स ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ क्या कर लेगा? शिफ्ट कर लेगा। तो ये इसका जो वैलेंस शेल होगा थ्री एस वन, उसको अपनी तरफ कंप्लीट ट्रांसफ़र कर लेगा, खींच लेगा, क्योंकि इसके पास थ्री पी फाइव था, ये थ्री पी सिक्स कर सकता है, एक इलेक्ट्रॉन की जगह है इसके पास, और क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है। तो ये जब इससे इलेक्ट्रॉन को छीन लेगा तो इस पे आ जाएगा कौन सा चार्ज? नेगेटिव। नेगेटिव मीन्स अब ये क्या बन गया? अठारह। अठारह क्या है? आर्गन बन गया स्टेबल। लेकिन इसको छीनने से क्लोरीन का तो फ़ायदा हुआ ही हुआ, लेकिन जनाब सोडियम का भी फ़ायदा हो गया। सोडियम के ग्यारह इलेक्ट्रॉन थे, एक इलेक्ट्रॉन इसके देने से इसको ये नहीं खींच सकता सोडियम, क्यों? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्लोरीन की ज़्यादा है, chlorine is most, more electronegative as compare to sodium. तो जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी वही इलेक्ट्रॉन को छीनेगा और उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा। सोडियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है इससे, ये इलेक्ट्रॉन को इससे छीन नहीं सकता बल्कि दे सकता है। इसने दे दिया तो देकर एक इलेक्ट्रॉन ये बन गया दस, तो दस क्या है? नियान। तो सोडियम पे कौन सा, सोडियम क्या बन जाएगा? एन ए पॉजिटिव। तो इन शॉर्ट इन दोनों एन ए सी एल के केस में क्लोरीन पे कौन सा चार्ज आ गया? नेगेटिव, और सोडियम पे कौन सा चार्ज आ गया? पॉजिटिव। अब पॉजिटिव मीन्स ये बन गया नियान और ये बन गया आर्गन, ये बन गया एनाइन और ये बन गया कैटाइन। पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में क्या होती है आपस में? अट्रैक्शन होती है, electrostatic force of attraction. Opposite charge unlike charge attract each other. तो जब अट्रैक्ट कर रहे हैं तो आइंस के बीच में, क्योंकि ये कैटाइन है और ये क्या है, एनाइन है। बना कैसे बता दिया, ये अब स्टेबल हो गया, ये भी स्टेबल हो गया। तो स्टेबल, स्टेबिलिटी के चक्कर में इन्होंने इलेक्ट्रॉन को एक ने लूज किए तो कैटाइन बना लिया, एक ने गेन किया, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा थी तो एनाइन बना दिया। दोनों के बीच में ये आइंस हैं, आइंस के बीच में जो बॉन्ड बना उसको हमने क्या कहा, आयनिक बॉन्ड कहा, या क्या कहा, इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड कहा। और इस प्रोसेस को हमने कहा इलेक्ट्रोवैलेंसी कहा। तो सबसे पहला मैंने आपको बताया कि आयनिक बॉन्ड जो है वो कैसे बनता है। आई होप आप समझ गए होंगे, नहीं समझे तो फिर से समझ लेना। दूसरा क्या है बच्चे, बहुत सारे बॉन्ड्स है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट आयनिक बॉन्ड जो कि हमने डिस्कस किया कि जो कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स से बनता है और उसमें आयंस बनते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। ठीक है, पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन देने वाला और नेगेटिव इलेक्ट्रॉन लेने वाला, दोनों के बीच में अब अट्रैक्शन होती है तो आयनिक बॉन्ड होता है। दूसरा है बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कि इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से, बाय शेयरिंग वाला, शेयरिंग मीन्स जैसे मैंने एग्जांपल दी आपको कि आपको भूख लगी है, दो दोस्त हैं, चॉकलेट एक है, दोनों ने आधी आधी खा ली, तो उसको हम क्या कहेंगे, म्यूचुअल शेयरिंग। तो जब म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो ताकि वो स्टेबल कर सकें दोनों अपने आप को, तो उसको हम क्या कहते हैं, sharing of electrons, mutual sharing of electrons. और उस केस में कोई भी बॉन्ड, अ, वहाँ पे आयंस नहीं बनेगा क्योंकि वो शेयर कर रहे हैं। आयन चार्ज पॉजिटिव और नेगेटिव तभी आएगा जब कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। तो यहाँ पे तो कंप्लीट ट्रांसफर नहीं है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन है। याद रखो आयनिक बॉन्ड, भूख लगी है एक को तो एक ने खींच छीन के दूसरे से खा लिया तो वो है आयनिक बॉन्ड। लेकिन covalent bond mean sharing of electron, mutual sharing वाला ये है कि दोनों को भूख लगी है, दोनों ने आधा आधा खा लिया, तो जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बॉन्ड बनता है उसको हम क्या कहते हैं, कोवलेंट बॉन्ड कहते हैं। और इन बॉन्ड को हम यहाँ क्या कहता है कि when the shared electrons are contributed by two combining atom equally the bond formed is called as covalent bond. कि जब दोनों इक्वली शेयर करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, कोवलेंट बॉन्ड कहते हैं। When these electrons are contributed entirely by one atom but shared by both, the bond formed is known as coordinate bond.
is called as dative bond. ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड और डेटिव बॉन्ड के बारे में मैं अलग से बताऊँगा आपको, लेकिन फर्स्ट पॉइंट कि कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। देखो बच्चे, आयनिक बॉन्ड का आपको पता चल गया कि कंप्लीट ट्रांसफ़र, लेकिन मैंने एग्जांपल दी आपको हाइड्रोजन और हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन के पास भी एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के पास भी एक इलेक्ट्रॉन। इसको भी स्टेबल होने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि ये हीलियम बने, और इसको भी स्टेबल होने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि ये हीलियम बने। है दोनों के पास एक एक, तो एक एक और चाहिए स्टेबल होने के लिए। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चे दोनों की सेम है, ना ये इससे छीन सकता है ना ये इससे छीन सकता है, दोनों की सेम है। तो ये क्या कहेंगे कि चलो भाई हम दोनों की ताकत एक जैसी है, हम क्या कर लेते हैं आपस में शेयरिंग कर लेते हैं इलेक्ट्रॉन्स की। तो ये हुआ आधा आधा दोनों ने शेयर कर लिया, इसको हम कहते हैं म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। और इस केस में जो बॉन्ड बनता है उसको हम कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। और कोवेलेंट बॉन्ड पे कोई चार्ज नहीं होता क्योंकि ना कोई दे रहा है और ना कोई ले रहा है। लेकिन आयनिक बॉन्ड के केस में क्या होता है, एक देता है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज और दूसरा लेता है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज। तो आज के लिए सफिशिएंट है, ये चीज़ें पढ़ें और फिर बुक पे जितना आप एक्स्ट्रा पढ़ोगे इतना कम है। इसकी एग्जांपल्स देखें, अलग-अलग बुक जो भी आपके पास बुक है तो उस बुक को आप अच्छे से पढ़ें। ये एक्सप्लेनेशन दी भी दी हुई आयनिक बॉन्ड की, तो ये एक्सप्लेनेशन हमने पढ़ ली है कि एक एलिमेंट कैसे इलेक्ट्रॉन को लूज़ करता है या गेन करता है, ये वही लिखा हुआ, आप इसको पढ़ लें। ये एग्जांपल जो है वो वापस से हम डिस्कस नहीं करेंगे। हाँ, लेविस स्ट्रक्चर मैं आपको बता दूँगा कि लेविस स्ट्रक्चर ये जो डॉट होते हैं ये कैसे लिखे जाते हैं, तो ये मैं आपको बता दूँगा। लेकिन ये जो यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि कैसे आयनिक बॉन्ड बनता है एन ए सी एल की एग्जांपल में, यहाँ पे ए और बी लिया हुआ है, मीन्स ए एन ए है और बी सी एल है, तो ये केस आप यहाँ से अच्छे से पढ़ लें। और फिर लेविस डॉट स्ट्रक्चर के बारे में आपको बता के नेक्स्ट पेज पे हम चलेंगे। Thank you.